Hello, welcome back to the channel दोस्तों। आइए आज समझते हैं आरएसआई के बारे में। रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, इसका नाम सभी ने सुना होगा, लेकिन इतना सिंपल एक्सप्लेनेशन आपने कभी इसका नहीं सुना होगा जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में। देखिए, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स एक मोमेंटम इंडिकेटर है। सबसे पहले तो हम बात कर लें कि इंडिकेटर क्या होता है। इंडिकेटर वो होता है जो मार्केट के मूवमेंट को ट्रैक करने का, प्रेडिक्ट करने का जो मोमेंटम होता है उसका ये हमें भरोसा दिलाते हैं। ये इंडेक्स शब्द से यही निकल के आ रहा है कि ये कहीं ना कहीं आपको कोई लेवल देगा जहाँ पर ये बताएगा कि यहाँ पर ये ओवरबॉट है, यहाँ पर ये अंडर वैल्यूड है, है ना, मतलब ओवरसोल्ड और ओवरबॉट लेवल ये बताता है। तो इसके ओवरबॉट और ओवर अंडर वैल्यूड जो फिगर होते हैं वो क्या होते हैं, 70 और 30। इसके अंदर एक जो टर्म चलती है वो ये कि आरएसआई अगर 70 के ऊपर आ गया है तो वो ओवर बोट हो चुका है, ओवर वैल्यूड हो गया है, और अगर वो 30 के नीचे है तो वो अंडर वैल्यूड है। इसका मतलब आप कोई भी ओवर वैल्यूड चीज़ को क्या करते हो, सेल कर देते हो, और अंडर वैल्यूड असेट को या शेयर को या इंडेक्स को क्या करते हो, खरीद लेते हो। तो क्या ऐसा हमेशा होता है या ये इंडिकेटर कितना सही है कितना गलत, ये हम आगे और भी चीज़ें इसकी जानते हैं, उसके बाद ही कुछ नतीजे पर पहुंच पाएंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये जो हमारा चार्ट यहाँ पर सामने है, आरएसआई लगा हुआ है। ये आप किसी भी शेयर का इंडेक्स का समझ सकते हैं, लेकिन इसमें ओवरबॉट लेवल 70 दिखा रहा है, ओवरसोल्ड लेवल 30 दिखा रहा है। आरएसआई के अंदर अंदर हम 14 डे का पीरियड लेते हैं, मतलब पिछले 14 दिन में उसने क्या परफॉर्म किया उस हिसाब से हम इसका लेवल देखते हैं, मोमेंटम देखते हैं। मतलब ये पिछले 14 दिन के मार्केट के बिहेवियर को पूरा अपने आप में काउंट करके आपको चीज़ देता है। तो दोस्तों, क्या यहाँ पर आपको लग रहा है कि 70 पर ओवरबॉट है या 30 पर ओवरसोल्ड है, ये देखकर आप कर पाएंगे और बहुत पैसे कमा लेंगे? तो फिर तो सभी लोग पैसे कमा रहे होते हैं। इसीलिए इसमें और भी बातें अभी जानने की बाकी हैं। आइए समझते हैं क्या हैं वो बातें जो आपको जानना ज़रूरी है। क्या हमेशा 70 और 30 वाला रूल लगता है इसमें या नहीं लगता है? देखिए, जब भी आप ट्रेड कर रहे हो ना, तो रिसेंट 9 टू 10 डेज़ या 14 डेज़ जैसा कि आरएसआई बोलता है, जिस भी इंडेक्स पर आपको ट्रेड करना है, जिस भी स्टॉक पर आपको ट्रेड करना है, एटलीस्ट 14 डेज़ बैक टेस्ट कर लिया जाए ये कि अभी रिसेंट मार्केट में आरएसआई चल रहा है या नहीं चल रहा है। जैसा कि वो बाय सिग्नल दे रहा है तो क्या वहाँ से प्राइस बढ़ रही है पिछले 14 दिन में कम से कम 10 बार या नहीं बढ़ रही है, या फिर सेल का सिग्नल दे रहा है तो क्या वहाँ से कुछ काम कर रहा है, या फिर आपको इसके ऊपर और भी नॉलेज लेने की ज़रूरत है, उसके बाद ही आप इसमें काम करें।
तो अब समझते हैं डाइवर्जेंस को। आरएसआई में एक और कॉन्सेप्ट होता है जो सबसे ज़्यादा इसका एडवांस्ड कॉन्सेप्ट है, जो बहुत काम में आता है, उसको कहते हैं आरएसआई डाइवर्जेंस। यहाँ पर हमने जो एग्जाम्पल रखा है वो है बेयरिश डाइवर्जेंस का। बेयरिश डाइवर्जेंस क्या होता है, जहाँ पर आपकी जो प्राइस है शेयर की वो हायर हाई और हायर लो बना रही होती है, लेकिन आपका आरएसआई आपको क्या बता रहा होता है कि अब इस हायर हाई में ना उतना मोमेंटम नहीं है, क्योंकि वहाँ पर आरएसआई में डाइवर्जेंस आ गया लोअर हाई के लिए। तो यहाँ पर ये बेयरिश डाइवर्जेंस के रूप में निकल के आता है और ये जो मोमेंटम टूट चुका है शेयर का और अब शेयर में उतना मोमेंटम आगे पेस नहीं है उस मोमेंटम में, तो कहीं ना कहीं एक शॉर्ट सेल की ये जगह बना देता है लोगों के। तो दोस्तों, क्या अभी भी आप समझ पाए हैं आरएसआई को कैसे यूज़ करना है? अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, हम आपको किसी भी तरह से आपकी क्वेरी सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। और आगे अगर कोई आपको और भी वीडियो चाहिए इंटरेक्टिव तो हम बना देंगे, जिससे आपका नॉलेज बढ़ेगा। अभी भी आरएसआई डायरेक्ट यूज़ नहीं करना है जब तक आप खुद से बैक टेस्ट ना कर लें सारे कॉन्सेप्ट, और डाइवर्जेंस को खासकर यहाँ पर टेस्ट करने की ज़रूरत है। नॉर्मल आरएसआई 70-30 तो बिल्कुल भी आप ट्रेड मत कीजिएगा, डाइवर्जेंस पर फिर भी आप ट्रेड कर सकते हैं। चलिए इसी के साथ इजाज़त लेते हैं, धन्यवाद। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to this channel. Thanks.